हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। और आज मैं बनी बनारस वाली आप सबके लिए एक न्यू रेसिपी लेकर आई हूँ, हरी मटर की दाल, जो बहुत ही ज़्यादा इजी होने वाला है और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ बनाने वाली हूँ मैं। तो ये झटपट रिकैप है। अगर आपके पास आपको कोई सब्ज़ी खाने का मन नहीं कर रहा है तो आप ये बनाकर ट्राई कर सकते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। तो आइए एक बार रिकैप देख लेते हैं। सबसे पहले हम लेंगे 500 ग्राम हरी मटर और इसे कुकर में डालेंगे और इसमें हम 250 ml पानी डालेंगे और हल्का सा नमक डालेंगे और एक मीडियम साइज़ का आलू लिया है हमने, जिसे छील कर धो लिया है और इसको आधा आधा काट लिया है, इसे डाल देंगे और अब कुकर को बंद कर देंगे और इसको दो सीटी आने तक पका लेंगे। अब कुकर का गैस निकलने के बाद आलू और मटर को अच्छे तरीके से मैश कर ले उसी में, पानी निकालने की ज़रूरत नहीं है। और अब पैन गरम करें, पैन या कढ़ाई कुछ भी ले सकते हैं और उसमें एक बड़े चम्मच घी डालेंगे और अब उसमें डालेंगे साबुत गरम मसाला, जिसमें लौंग, इलायची और दालचीनी का टुकड़ा होगा। और अब इसमें एक चम्मच ज़ीरा डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ की प्याज जो हमने बारीक काट ली है, उसे डाल देंगे और इसको थोड़ी देर सौटे कर लेंगे। और अब हम डालेंगे वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और इसको ब्राउन कर लेंगे, ब्राउन कलर होने तक भून लेंगे। और अब हमने लिया है दो मीडियम साइज़ के टमाटर, जिसका हमने पेस्ट तैयार कर लिया था, हम उसे डाल देंगे। ये देखिए। और अब हम इसको तेल अलग होने तक भून लेंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आ चुका है। और अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। One teaspoon red chilli powder, half teaspoon हल्दी पाउडर और वन टीस्पून धनिया पाउडर डालकर मिला लेंगे। और अब मसाले मिल चुके हैं अच्छे तरीके से और भुन भी चुके हैं। इसमें हल्का सा पानी डालेंगे और अब इसमें मैश किया हुआ मटर और आलू डाल देंगे और अच्छे तरीके से मिला लेंगे। और अब इसमें थोड़ा सा गर्म पानी डालेंगे ग्रेवी के लिए। आप चाहें तो अपने ग्रेवी के हिसाब से जितना भी पानी डाल सकते हैं। मैंने इसमें थोड़ा सा पानी लिया है। इसमें गर्म पानी ही डालें ताकि ये जल्दी उबल जाए और इसका स्वाद भी ख़राब ना हो। तो ये हमने डाल दिया और अब इसको पाँच मिनट तक कुक कर लेंगे ढककर। ये हमारा सब्ज़ी पक चुका है। इसमें बहुत ही अच्छा खुशबू आ रहा है, बहुत ही अच्छी कलर भी आई है, आप देख सकते हैं। और अब धनिया पत्ती डालकर गार्निश करें और यह हो गया हमारा मटर का सब्ज़ी तैयार, खाने के लिए रेडी है। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.